हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने प्लेटफॉर्म googlechemistry पर। तो आज हम लोग जो है एक नए चैप्टर का PYQ लेकर आए हैं। आज का जो हमारा सेशन होने वाला है वो किस पर बेस्ड होगा, वो है आपका चैप्टर इकोलॉजी का। जो है आपके दो ही चैप्टर हैं आपके सिलेबस में, जिसमें हम लोग आज पहला चैप्टर ले रहे हैं organism and population. इससे संबंधित जो भी आपके पिछले सालों के पेपरों में जो भी क्वेश्चन आए हैं उनको आज हम लोग यहाँ पर एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि हम लोग शुरुआत MCQ type one word type question से करते हैं, तो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए हमारा पहला क्वेश्चन है इकोलॉजिकल नीके इज। पहला क्वेश्चन क्या है आपका, ecological niche is. Ecological niche is, ये है आपके एनसीईआरटी का क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे। आपसे सिंपली पूछ रहा है कि इकोलॉजिकल नीके क्या होता है। अगर मैं आपको सिंपल वर्ड में कहूँ तो ये किसी भी स्पीसीज की फिजिकल पोजीशन और उसका फंक्शन क्या है उस इन्वायरमेंट में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इकोलॉजिकल नीके। तो आप इसको ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। क्वेश्चन आपका है इकोलॉजिकल नीके इज, तो आप कह सकते हैं physical position and functional role of species. आप आंसर देंगे यहाँ पर physical position and functional role of and functional role of species within the ecosystem, within the ecosystem. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नीके। तो इसको आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे, ये टर्म आपसे पूछा जाता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, which of the following forest plant control the light condition at the ground. Which of the following forest plant, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं which forest plant, which forest plant control the, control the light condition at the ground, control the light condition at the ground. ये भी आपके एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। तो देखिए इसका आंसर जो होगा वो होगा टॉल प्लांट्स। क्या होगा इसका आंसर, टॉल प्लांट्स। आप जब भी किसी प्लांट को ऑब्जर्व करते हो, मान लीजिए ये कोई एक प्लांट है, यहाँ पर आपके बहुत सारे छोटे-छोटे प्लांट्स हैं और यहाँ से आ रही है आपकी सनलाइट। क्या आ रही है आपकी सनलाइट आ रही है। तो जो ये प्लांट आपके टॉल प्लांट्स की जो कैनोपी होती है आपकी, जो ये आपकी यहाँ पर कैनोपी दिख रही है, ये क्या करती है कि बहुत सारी लाइट्स को क्या कर लेती है, ब्लॉक कर लेती है। बहुत सारी लाइट को क्या करती है, ब्लॉक करती है। और इस तरीके से इस तरीके से जो नीचे वाले यहाँ पर प्लांट हैं इनके लिए लाइट कितनी अवेलेबल होगी, इनके लिए लाइट कितनी अवेलेबल होगी, ये कौन डिसाइड कर रहा है? ये कैनोपी डिसाइड कर रही है किसकी? टॉल प्लांट्स की। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या होगा? टॉल प्लांट्स आपके डिसाइड करते हैं कि नीचे आपका क्या रहेगा, लाइट की कंडीशन क्या होगी। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, when resource are limited the population growth curve will be. Question है आपका, when resource are limited, when resource are limited the population growth, the population growth curve will be. ये है आपका क्वेश्चन। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका एस शेप्ड। कैसा होगा? S shaped. अगर यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि अगर रिसोर्स अनलिमिटेड है, क्या है आपके यहाँ पर रिसोर्स लिमिटेड दिया है, अगर हमसे यही कहा जाता कि रिसोर्स आपका अनलिमिटेड है तो आप कहते कि जे शेप्ड का होगा क्या आपका पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व। ये भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप याद रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है, permanent outward movement of individual from an area is. Question है आपका permanent, permanent outward movement of individual, of individual from a given area is, from a given area is. इसका आपका आंसर होगा इमिग्रेशन। क्या होगा इसका आंसर? इमिग्रेशन। क्या होगा? इमिग्रेशन। अब देखिए एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर निकल के आता है कि अगर आपको पॉपुलेशन डेंसिटी को कम करनी हो, पॉपुलेशन डेंसिटी को आपको क्या करना है, कम करना है, तो यहाँ पर आपके दो प्रोसेस इन्वॉल्व होंगे। एक तो होता है आपका इमिग्रेशन, इसका मतलब होता है बाहर जाना परमानेंटली, और दूसरा यहाँ पर होता है मोर्टेलिटी। क्या होता है आपका? मोर्टेलिटी। ये थोड़ा सा अलग है, मोर्टेलिटी। मोर्टेलिटी का मतलब होता है डेथ ऑफ द इंडिविजुअल। क्या होता है इसका मतलब? Death of individual, death of individual. ये जो दोनों प्रोसेस है, चाहे वो आपका इमिग्रेशन हो या फिर मोर्टेलिटी हो, ये दोनों क्या करते हैं, ये पॉपुलेशन डेंसिटी को क्या करते हैं आपके, कम करेंगे। क्या करेंगे? कम करेंगे। वहीं आपकी जो नेटलिटी और इमाइग्रेशन होता है, नेटलिटी और इमाइग्रेशन होता है, वो क्या करता है, आपकी पॉपुलेशन डेंसिटी को इंक्रीज करता है। तो ये आप याद रखेंगे, इसका आपका आंसर होगा इमिग्रेशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, which competition is more intense. Question है आपका, which competition is, which competition is more intense, which competition is more intense. इसमें आपके जो ऑप्शन दिए गए हैं वो आपको दिया गया है, पहला intra specific, intra specific competition, second है आपका inter specific, inter specific competition, inter specific competition, और यहाँ पर आपको दिया गया है both A and B, third option है आपका बोथ ए एंड बी, और फोर्थ ऑप्शन है आपका प्रिडेशन। फोर्थ ऑप्शन क्या है आपका? प्रिडेशन। फोर्थ ऑप्शन क्या है आपका? प्रिडेशन। अब इंटेंस का मतलब होता है कि किसमें आपका बहुत ही ज़्यादा भारी मात्रा में जो कंपटीशन हो रहा है वो बहुत ही ज़्यादा तगड़ा कंपटीशन है। क्या है आपका? बिल्कुल बराबरी का कंपटीशन, उसमें कोई भी स्पीसीज जो है या कोई भी इंडिविजुअल दो जो आपस में कम्पीट कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, वो एक दूसरे से कम नहीं हो रहे हैं, बिल्कुल एकदम इंटेंसिफाइड है। अब आप समझिए इसका मतलब, इंट्रा स्पेसिफिक का मतलब होता है विद इन द स्पीसीज। क्या होता है? Within the species, within the species, ये हो गया। इंटर स्पेसिफिक का मतलब होता है दो स्पीसीज के बीच में, between the species, between the species. अब आप समझ लीजिए यहाँ पर एक बात को, मान लीजिए कोई एक रिसोर्स है, क्या है आपका? रिसोर्स है। इसी रिसोर्स के लिए मैंने एग्जांपल में पहले मैं आपको समझाना चाह रहा हूं यहाँ पर इंट्रा स्पेसिफिक। तो देखिए एग्जाम्पल में मैं हम लोग ले रहे हैं अपने ह्यूमंस के केस में ले रहे हैं कि दो मैन दो मैन है आपके, क्या है आपके? दो मैन है। रिसोर्स का मतलब आप समझ लीजिए जॉब, रिसोर्स क्या है? जॉब। इस जॉब के लिए दो इंडिविजुअल सेम स्पीसीज के क्या कर रहे हैं? कॉम्पीट कर रहे हैं। दो इंडिविजुअल सेम स्पीसीज के कॉम्पीट कर रहे हैं। आप समझते हैं कि आपका जो ब्रेन है वो 1350 सीसी का है, क्या है आपका? 1350 सीसी का ब्रेन है। तो यहाँ पर देखिए इसी जॉब के लिए दो इंडिविजुअल कम्पीट कर रहे हैं और दोनों में कितनी सिमिलरिटी है कि उनका जो ब्रेन का जो कैपेसिटी है वो भी बिल्कुल सेम है। तो यहाँ पर जो कंपटीशन होगा उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा रहेगी। क्या रहेगी? उसकी इंटेंसिटी यहाँ पर ज़्यादा रहेगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं इंटर स्पेसिफिक की। अब फिर से समझते हैं कोई एक रिसोर्स है, मान लीजिए क्या है आपका, एक पेड़ है, पेड़ के ऊपर फ्रूट लगे हुए हैं। क्या लगे हुए हैं? फ्रूट लगे हुए हैं। अब इस फ्रूट के लिए कोई दो अलग अलग स्पीसीज, कोई दो अलग अलग स्पीसीज, जैसे मान लीजिए एक आप ले लीजिए मंकी, एक आप मंकी ले लीजिए और एक आप ले लीजिए यहाँ पर स्क्वायरल। क्या ले लीजिए? स्क्वायरल। अब इस मंकी और इस स्क्वायरल की क्षमताओं में आपको, कैपेसिटी में आपको डिफरेंस मिल सकता है। क्या मिल सकता है? मंकी आपका क्या ज़्यादा फुर्तीला है, ज़्यादा उसके पास सोचने की क्षमता है, जल्दी रिएक्ट करेगा। स्क्वायरल में उतना दम नहीं है, उतना दमखम नहीं है। तो यहाँ पर जो कंपटीशन होगा वो आपके इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन के मुकाबले कैसा होगा? वीक होगा। कैसा होगा आपका? वीक होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो आपका होगा intra specific competition is more intense. इस तरीके से आपको चीज़ों को सोच करके आपको आंसर यहाँ पर देना पड़ेगा। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
According to Allen's rule the mammal from older climates have. देखिए हमारा जो क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है वो कहाँ से आपसे पूछा जा रहा है, एलन रूल से। हम लोग इस पर भी बात करते हैं कि क्या है आपका, कैसे क्या आंसर होगा। तो देखिए इस टाइप के जो है सारी चीज़ें आपकी रिवाइज हो जाएंगी, इसमें कोई समस्या वाली बात नहीं है। हम लोग जो है सारी चीज़ों को भी बहुत ही डिटेल वे में देखेंगे इस चैप्टर में। तो आपका यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है according to Allen's rule the mammal from colder climate have. Question है आपका according to Allen's rule, according to Allen's rule, according to Allen's rule mammals from colder climate have. According to Allen's rule mammal from colder climate have. देखिए इसमें जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं ये दिए गए हैं shorter ear and longer limb, shorter ear and shorter limb, longer ear and longer limb, shorter ear and shorter limb. जो आपके ऑप्शन दिए गए हम लोग एक करके सारे ऑप्शंस को देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन लिखते हैं, क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। तो क्वेश्चन है आपका according to Allen's rule, according to Allen's rule the mammals from colder climate, the mammals from colder, colder climate have, according to Allen's rule. अब देखिए इसमें क्या होता है कि एलेंस रूल हमारा क्या कहता है कि जो कोल्डर क्लाइमेट के मैमल्स होते हैं उनमें ईयर और उनके लिम्ब क्या होते हैं, शॉर्ट होते हैं। समझिए बात को, have shorter ear, have shorter ear and shorter limb, shorter ear and shorter limb. तो आपका आंसर ये होगा कि इनके लिम्ब और इनके ईयर शॉर्ट होते हैं। क्यों, समझिए बात को कि अगर सरफेस एरिया ज़्यादा होता है तो वहाँ से हीट लॉस ज़्यादा होता है, सरफेस एरिया ज़्यादा होगा तो वहाँ से हीट लॉस ज़्यादा होगा। अब आप समझिए कि पहले से ही कोल्ड क्लाइमेट में है, अगर उनका हीट लॉस ज़्यादा होगा तो उनके जो है सर्वाइवल के चांसेस कम हो जाएंगे, इसीलिए इनमें जो है ईयर और लिम्ब शॉर्टर होते हैं। अगर इससे आपको रीजन पूछा जाए तो आप कहेंगे to minimise, to minimise the surface area, to minimise the surface area, ये हो जाएगा इसका आंसर। एनसीईआरटी एग्जाम्पल का आपका क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है explain best parasitism, select the statement which explain best parasitism. NCERT का ये आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन आप यहां पर देखिए क्या है, select the best statement, select the best statement, select the best statement which explain parasitism, which explain parasitism, which explain parasitism. NCERT का ये एग्जाम्पल का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी एग्जाम्पल का ये आपका क्वेश्चन है। स्टेटमेंट हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट है वन ऑर्गेनिज्म इज बेनिफिटेड। पहला स्टेटमेंट क्या है, वन ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म बेनिफिटेड को हम यहाँ पर पॉजिटिव से दिखा रहे हैं। One organism is benefited, one organism is benefited, other is not affected. Second आपका क्या है आप statement, one organism benefited, other is unaffected, other is unaffected. Third क्या है, one organism is benefited. Third क्या है, थर्ड है आपका both the organism are benefited. Third आपका क्या है, both the organism are, both the organism are benefited. और फोर्थ है आपका, फोर्थ है आपका one organism is benefited, other is affected, one organism is benefited, other is affected. Last है आपका one organism is benefited, other is affected. Question यहाँ पर हम लोग रीड करते हैं, सेलेक्ट द बेस्ट स्टेटमेंट। हमें बेस्ट स्टेटमेंट बताना है किसके रिस्पेक्ट में, पैरासिटिज्म के रिस्पेक्ट में। तो मैं आपको पहले ही बता दूं, पैरासिटिज्म का मतलब होता है कि एक का फायदा और दूसरे का नुकसान। क्या होता है आपका, एक का फायदा और दूसरे का नुकसान। अब आप समझिए कि पैरासाइट जो है, पैरासाइट का मतलब क्या होता है, परजीवी जो दूसरे जीव जंतु के ऊपर रहते हैं और अपना पोषण वहीं से प्राप्त करते हैं। अब पैरासाइट क्या करेंगे कि आपके मान लीजिए आपकी बॉडी की सरफेस पर हैं तो वहाँ से ब्लड सक करेंगे, वहाँ से उनको न्यूट्रिशन मिल जाएगा और आपको क्या दिक्कत होगी कि आपको बहुत सारे वहाँ पर सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। मान लीजिए कोई इचिंग कर रहा है, कोई आपको इन्फ्लामेशन कर रहा है, तो ये सारी समस्या आपको देखने को मिलेगी। तो पैरासिटिज्म का जो आपका यहाँ पर बेसिक मतलब होता है वो होता है एक का फायदा और दूसरे का नुकसान। अब हम लोग रीड करते हैं यहाँ पर स्टेटमेंट। पहला है वन ऑर्गेनिज्म बेनिफिटेड, तो ये तो आपका गलत हो गया, दूसरे का नुकसान है, इन्होंने बताया ही नहीं। सेकंड स्टेटमेंट है one organism positive other is unaffected, तो अनअफेक्टेड नहीं होगा, दूसरा वाला भी क्या होगा आपका अफेक्टेड होगा, ये भी गलत हो गया। तीसरा है आपका both the organism are benefited, ये भी आपका रॉन्ग है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, one organism is benefited other is affected. Other is affected, affected का भी मतलब है यहाँ पर निगेटिवली इफेक्ट होगा, मतलब उसको यहाँ पर लॉस उठाना पड़ेगा। तो पैरासिटिज्म का ये है आपका बेसिक सा मतलब। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है एनसीईआरटी का, Which of the following would necessarily decrease the density of a population in given habitat? Question हम लोग यहाँ पर नोट करते हैं। क्वेश्चन है आपका, which of the which of the following would which of the following would decrease the density of would decrease the decrease the density of a population of a population in a given area, in a given habitat, in a given habitat. Option हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। ऑप्शन है आपका natality greater than mortality, natality greater than mortality, natality greater than mortality. Second option है आपका यहाँ पर immigration greater than emigration, immigration greater than emigration, emigration. यहाँ पर आपका थर्ड है mortality and emigration, third option है आपका मोर्टेलिटी, मोर्टेलिटी एंड इमाइग्रेशन। और यहाँ पर आपका लास्ट जो ऑप्शन दिया हुआ है, लास्ट ऑप्शन आपका क्या दिया हुआ है, natality and immigration, natality and immigration, Natality and immigration. अब देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि which of the following would decrease, decrease का मतलब है कम होगा, यहाँ पर क्या कम होगा आपका डेंसिटी, घनत्व, जनसंख्या का घनत्व तो कैसे कम होगा यहाँ पर, क्या इनमें से कौन सा आपका ऑप्शन है जो, जो आपको बता रहा है कि आपकी जनसंख्या का जो घनत्व है वो कम होगा। अब हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, ये है आपका पॉपुलेशन डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी। इसमें आपका देखिए जो इमाइग्रेशन होता है, जो आपका इमिग्रेशन होता है, इमिग्रेशन जो आई से स्टार्ट होता है, और जो आपकी नेटलिटी होती है, नेटलिटी जो आपकी होती है, ये दोनों क्या करती हैं, ये बढ़ाती हैं। ये क्या करेंगी, आपकी पॉपुलेशन डेंसिटी को इंक्रीज करेंगी। वहीं अगर जो इमाइग्रेशन होता है, इमाइग्रेशन, देखिए प्रोनाउंसिएशन आप ध्यान से करिए, इमिग्रेशन इमाइग्रेशन, ये क्या करेगा, ये घटाएगा, और आपकी मोर्टेलिटी, मोर्टेलिटी ये भी क्या करेगी, पॉपुलेशन डेंसिटी को घटाएगी। तो दो फैक्टर यहाँ पर हैं जो पॉपुलेशन डेंसिटी को बढ़ा रहे हैं, जिसमें इमिग्रेशन और नेटलिटी है, और दो ही फैक्टर हैं जो आपके पॉपुलेशन डेंसिटी को घटा रहे हैं, जिसमें इमाइ-, इमिग्रेशन और मोर्टेलिटी है। मोर्टेलिटी का मतलब यहाँ पर आपका डेथ से है, नेटलिटी का मतलब है आपका बर्थ से है, इमिग्रेशन का मतलब होता है कि कुछ आपके इंडिविजुअल्स आ रहे हैं पॉपुलेशन में ऐड ऑन हो रहे हैं, और इमाइग्रेशन का मतलब होता है इंडिविजुअल जो है वो पॉपुलेशन को छोड़ करके जा रहे हैं, मतलब डिक्रीज हो रहे हैं। अब ये सारी चीज़ें अगर आप समझ जाएंगे तो इस आंसर को देने में कोई भी समस्या नहीं है। जैसे पहला ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है natality is greater than mortality, अगर मरने वालों की संख्या पैदा होने वालों की संख्या से क्या है, कम है, तो कैसे आपकी पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ेगी, मतलब पैदा आपके ज़्यादा हो रहे हैं, मर कम रहे हैं, तो ये क्या करेगा, पॉपुलेशन डेंसिटी को बढ़ा देगा। सेकंड है आपका immigration is greater than emigration, तो ये भी क्या करेगा, ये भी इंक्रीज करेगा, ये भी ऑप्शन हमारा नहीं होगा। थर्ड ऑप्शन है आपका मोर्टेलिटी और इमाइग्रेशन, मोर्टेलिटी और इमाइग्रेशन, ये जो है आपका, जो आपका डेथ है और जो इंडिविजुअल आपकी पॉपुलेशन को छोड़ करके जा रहे हैं, दोनों फैक्टर क्या काम कर रहे हैं यहाँ पर, पॉपुलेशन डेंसिटी को घटाने का काम कर रहे हैं, तो ये है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर। लास्ट वाला हम लोग देख लेते हैं नेटलिटी एंड इमाइग्रेशन, ये भी क्या करेंगे, पॉपुलेशन डेंसिटी को इंक्रीज करेंगे। तो ये आपको पूरी तरीके से यहाँ पर चीज़ें पता होनी चाहिए कि पॉपुलेशन डेंसिटी को बढ़ाने वाले दो फैक्टर हैं आपके, एक है आपका इमिग्रेशन और दूसरा है आपका नेटलिटी, और दो फैक्टर हैं इसको घटाने वाले, एक है आपका इमाइग्रेशन और दूसरा है आपका मोर्टेलिटी। इन क्वेश्चंस पर आपको जो है यहाँ पर ध्यान से अटेम्प्ट करें, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। हम लोग बढ़ते हैं कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे के। तो इस, इस टाइप के क्वेश्चन जो है आपसे इस चैप्टर में पूछे जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है, बहुत ईजिली आप इनको कर सकते हैं, कोई बहुत ज़्यादा समस्या आपको होने वाली नहीं है इन चैप्टरों में। जो आपके लिए चैलेंजिंग पार्ट था वो हमने पहले ही सॉल्व कर लिया है, अब तो बस आपके केवल छोटे छोटे चैप्टर्स हैं और कुछ उनके बहुत ही आसान आसान से क्वेश्चंस।
अब लोग लेते हैं अपना next question, fungal filament of lichen get their nutrition from. 2019 का ये आपके एग्जाम का आया हुआ क्वेश्चन है, 2019। पूछ क्या रहा है, fungal filament, fungal filament of lichens, fungal filament of lichen get their nutrition, get their, get their nutrition from, get their nutrition from, इसमें आपके ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पर, air, algae, organic matter of soil और नन ऑफ these. पहला है आपका ऑप्शन यहाँ पर एयर, सेकंड ऑप्शन है आपका एल्गी, थर्ड है आपका यहाँ पर organic matter of soil, organic matter of soil और फोर्थ है आपका यहाँ पर none of these, none of these. अब देखिए सबसे पहले आपको लाइकेन का मतलब पता होना चाहिए। लाइकेन वो आपकी ऐसी स्पीसीज होती हैं जिनमें क्या होता है कि फंगस, फंजाई और एल्गी जो हैं ये सिम्बायोसिस में रहते हैं। किसमें रहते हैं आपके? साथ साथ रहते हैं और एक दूसरे को बेनिफिट करते हैं। म्यूचुअलिज्म है एक तरीके का। फंजाई जो है आपका ये एल्गी के साथ सिम्बायोसिस में रहता है। लाइकेन का मतलब आपका ये हो गया। अब आप समझिए कि काम क्या करते हैं। एल्गी का काम है फूड का प्रोडक्शन। किसका प्रोडक्शन? फूड प्रोडक्शन, क्योंकि इनके पास होता है आप क्लोरोफिल, क्या होता है आपका पिगमेंट है, क्लोरोफिल है, तो ये क्या करेंगे सनलाइट की यू के हेल्प से फोटोसिंथेसिस कर लेंगे। मतलब फूड का प्रोडक्शन किसका काम है? एल्गी का काम है। फंगस का काम क्या होता है कि ये मिनरल्स को क्या करेंगे, मिनरल्स को यहां पर देंगे, किसको? एल्गी को देंगे। तो ये हो गया इनका फंक्शन किसका, लाइकेन में आपका फंगस है और क्या है आपका एल्गी है। अब हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि fungal filament of lichen get their nutrition from. इतना समझाने के बाद आप आसानी से बता सकते हो कि इनको खाना कहाँ से मिलता है, तो इनको खाना मिलता है आपके एल्गी से। ये है आपका बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है दो हज़ार नाइनटीन, टू थाउजेंड नाइनटीन का ही आया हुआ क्वेश्चन है। The interaction where one species is benefited and the other is neither benefited not harmed is called. यहां पर अब क्वेश्चन है, the interaction where one species is benefited, interaction where one species is benefited, one species is benefited and the other is, and the other is neither benefited, not harmed. Question simply ये कह रहा है कि दो स्पीसीज आपस में एक साथ रह रही हैं, उसमें एक का तो फायदा है, एक का क्या है आपका फायदा है, और जो दूसरी स्पीसीज है उनका ना तो नुकसान हो रहा है ना ही फायदा हो रहा है। तो ये हम, हमको कंडीशन दी हुई है। देखिए इसको हम लोग बोलते हैं कॉमेंसलिज्म। क्या बोलते हैं? कॉमेंसलिज्म। ये है आपका कॉमेंसलिज्म। इसमें क्या होता है कि आपकी दो स्पीसीज साथ साथ रहती हैं, एक का तो फायदा है लेकिन दूसरे पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है, ना ही पॉजिटिव ना ही निगेटिव। 2019 का आया हुआ ये आपका एग्जाम का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, which of the following is known to be able to form symbiotic association with plant. Question क्या है आपका, which of the following, which of the following is known to form, is known, which of the following is known to form symbiotic association, symbiotic association, symbiotic association with plant, with plant. Option है आपके यहां पर राइजोबियम, पहला ऑप्शन क्या दिया हुआ है आपको, राइजोबियम। सेकंड ऑप्शन आपको यहां पर दिया हुआ है माइकोराइजा, माइकोराइजा। थर्ड ऑप्शन आपको यहां पर दिया हुआ है नॉस्टॉक। थर्ड ऑप्शन कहां दिया, क्या दिया हुआ है आपको, नॉस्टॉक। और आपका फोर्थ है both A and B, both A and B. अब देखिए इसका जो आंसर होगा आपका वो होगा आपका बोथ ए एंड बी। क्या होगा आपका answer, both A and B. समझिए बात को, राइजोबियम जो होता है ये लेग्यूमिनस प्लांट में, लेग्यूमिनस प्लांट में, लेग्यूमिनस प्लांट मतलब पल्सेस आपकी जितनी भी होंगी इनमें क्या करेगा, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है via nodule formation, via nodule formation. ये नोड्यूल बना करके क्या करेगा आपके नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करेगा। अब अगर हम नॉस्टॉक की बात करें तो ये भी प्लांट्स के साथ एसोसिएशन करता है। अगर एग्जांपल की मैं यहाँ पर बात करूं तो नॉस्टॉक पाया जाता है आपके कोरोलॉइड रूट ऑफ साइकस में, कोरोलॉइड रूट ऑफ साइकस में क्या पाया जाएगा आपका नॉस्टॉक यहाँ पर पाया जाता है। और अगर मैं बात करूँ तो एंथोसिरॉस जो आपका ब्रायोफाइट है उसके थैलस में पाया जाता है। उतना डीप हमें जाने की यहाँ पर जरूरत नहीं है। आपको ये पता होना चाहिए कि राइजोबियम भी नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है और नॉस्टॉक भी नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। किसके साथ, प्लांट के साथ एसोसिएशन करके। बस फर्क इतना है कि आपका जो नॉस्टॉक है ये रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन नहीं करता, रूट नोड्यूल फॉर्मेशन Does not occur, does not occur. Nostoc आपके रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन नहीं करेगा। वहीं अगर हम यहाँ पर बात करें राइजोबियम की, तो राइजोबियम जो आपका यहाँ पर क्या करेगा, एन टू फिक्सेशन वो करता है रूट नोड्यूल का फॉर्मेशन करके। अब यहाँ पर हमसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, what are eurythermic species, what are eurythermic species. तो क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, व्हाट आर यूरिथर्मिक स्पीसीज। देखिए यूरी वर्ड जहां पर भी आ जाए, यूरी का मतलब आप समझ लीजिए जो आपके वाइड रेंज को टॉलरेट करें, वाइड रेंज। और थर्मिक का मतलब होता है टेम्परेचर, थर्मिक का मतलब क्या है आपका, टेम्परेचर। तो इसका आंसर क्या होगा, such species, such species which can tolerate, which can tolerate wide range of temperature, wide range of temperature, उनको हम लोग बोलते हैं यूरीथर्मिक स्पीसीज। ऐसे ही आपको मिलेगा यूरी हेलाइन, मतलब जो वाइड रेंज सैलिनिटी, सैलिनिटी मतलब क्या होता है कि आपकी जो साल्ट का कंसंट्रेशन है उसको जो है बहुत ज़्यादा जो मात्रा में जो टॉलरेट कर जाए, एक रेंज को, लंबे रेंज को जो टॉलरेट कर जाए, उनको हम लोग बोलते हैं यूरी हेलाइन। आपका इसी के साथ मिलता जुलता आपका टर्म आएगा स्टेनोथर्मिक, स्टेनोहलाइन, उसका मतलब क्या होता है कि शॉर्ट रेंज को जो टॉलरेट करें। तो इन सारे टर्म्स को आप ध्यान से यहाँ पर देखेंगे। ये आपका हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, green algae are not likely to be found in the deepest strata of ocean, give at least one reason. Discuss करते हैं हम लोग कि आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है। देखिए बहुत ही सिंपल सिंपल से यहाँ पर क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल भी है, आपको अपना दिमाग लगा करके भी आप यहाँ पर आंसर कर सकते हैं, रटने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। समझ लीजिए, सुन लीजिए चीज़ों को, उसके बाद आप अपने हिसाब से आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, green algae are not likely to be found in the deepest strata of the ocean. Question है green algae, green algae, green algae are not likely to be found, Green algae are not likely, green algae are not likely to be found in the deepest strata, in the deepest strata of ocean, deepest strata of ocean, give at least one reason, give at least one reason. अब देखिए हम लोग मतलब समझ लेते हैं यहाँ पर क्या क्या रहा है कि जो आपकी ग्रीन एल्गी है, ग्रीन एल्गी की आपकी जो क्लास होती है होती है क्लोरोफाइसी। क्या होती है आपकी? क्लोरोफाइसी। तो कह रहा है कि जो ग्रीन एल्गी है are not likely to be found in the deepest strata of ocean, give at least one reason. अब आप समझिए कि मान लीजिए ये कोई एक वाटर बॉडी है, क्या है आपकी वाटर बॉडी, यहाँ पर जो सनलाइट आ रही है, सनलाइट जो आपकी आ रही है, अगर आप लेवल वाइज नीचे की ओर बढ़ेंगे, लेवल वाइज आप क्या करेंगे, नीचे की ओर बढ़ेंगे स्ट्रेटा में, डिफरेंट स्ट्रेटा बन जाते हैं लाइट के प्रेजेंस के अकॉर्डिंग, तो आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो है वो मैक्सिमम है। क्या है आपकी लाइट यहाँ पर जो रीच कर रही है वो मैक्सिमम है। धीरे धीरे पेनेट्रेशन कम होता है, धीरे धीरे लाइट की पेनेट्रेशन जो है वो कम होता है, तो अमाउंट घटता जाता है। यहाँ पर इससे थोड़ा कम होगा, सबसे नीचे क्या होगा, बिल्कुल लाइट नहीं होगी, बिल्कुल लाइट यहाँ पर नहीं पेनेट्रेट कर पा रही है, नो लाइट, नो लाइट। अब आप समझिए बात को कि जो ग्रीन एल्गी है ये नेचर में कैसी है आपकी, ये है ऑटोट्रॉफिक। कैसी है नेचर में? ऑटोट्रॉफिक, खुद का खाना सिंथेसाइज कर रही है, किससे? फोटोसिंथेसिस से, क्योंकि इनके पास पिगमेंट होता है। क्या होता है आपके पास? इनके पास पिगमेंट होता है जिसमें आपके chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll A और क्लोरोफिल बी भी होता है। तो ये दोनों पिगमेंट और यहाँ पर आपके क्या पाए जाएंगे, और यहाँ पर कैरोटिनॉइड्स पाए जाएंगे। क्या पाए जाएंगे? कैरोटिनॉइड्स पाए जाएंगे। तो इन पिगमेंट्स की प्रेजेंस में ये ऑटोट्रॉफिक है, अपना खाना खुद सिंथेसाइज कर रही हैं। अब नीचे जो है लाइट है नहीं, नीचे वाले आपकी स्टेटा में लाइट यहाँ पर एब्सेंट है, तो क्या ये अपना खाना खुद प्रिपेयर कर पाएंगी? तो इसका आंसर होगा ये अपना खाना प्रिपेयर नहीं कर पाएंगी क्योंकि लाइट की अवेलेबिलिटी ही नहीं है। तो इससे क्या होगा कि इनकी सर्वाइवल जो है उसके चांसेस यहाँ पर बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाते हैं। इसीलिए आपकी ग्रीन एल्गी जो है वो डीपेस्ट स्ट्रेटा ऑफ ओशियन में नहीं पाई जाएंगी। तो ये हो जाएगा इसका आंसर आपका। अब यहाँ पर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, roots are generally poorly developed, roots are generally poorly developed in hydrophyte plant why. Question क्या है आपका, roots are generally poorly developed, roots are generally, roots are generally poorly developed in hydrophyte plants, in Hydrophyte plants, in hydrophyte plants why, in hydrophyte plants why. अब आप देखिए जो हाइड्रोफाइट्स होते हैं ये कैसे प्लांट है, ये आपके वाटर में पाए जाने वाले प्लांट्स हैं, एक्वेटिक प्लांट्स हैं। इनकी बॉडी जो होती है, इनकी पूरी बॉडी जो है ये किसके कांटेक्ट में है, वाटर के। किसके कांटेक्ट में है, वाटर के। तो डिफ्यूजन से यहाँ पर क्या होता है, डिफ्यूजन से वाटर आपका एंटर करता है इन प्लांट्स के अंदर। डिफ्यूजन से क्या होता है, वाटर इंटर करता है इन प्लांट्स के अंदर वाया, वाया क्या है आपका बॉडी सरफेस। बॉडी जो आपका सरफेस है, इनकी पूरी बॉडी प्लांट में, इनकी पूरी बॉडी जो है वाटर में है, वाटर कॉन्टैक्ट में है। तो यहाँ पर डिफ्यूजन से वाटर एंटर करता है इनकी बॉडी में डिफ्यूजन प्रोसेस से। तो इनको जो है रूट को डेवलप्ड करने की कोई भी आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि रूट का देखिए एक प्राइमरी फंक्शन होता है एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। जब आप 11th की एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको रूट्स के कुछ फंक्शन बताए गए हैं, जैसे absorption of water and mineral, और आपको बताया गया है giving proper anchorage of plant part. तीसरा आपको यहाँ पर फंक्शन बताया गया है कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का क्या करते हैं, ये सिंथेसिस करते हैं, जिसमें आपके फाइटो हार्मोन्स हैं। और चौथा आपको यहाँ पर बताया गया था कि फूड का स्टोरेज भी करते हैं कुछ केसेस में। तो उन चारों फंक्शन में एक फंक्शन था आपका वाटर का एब्जॉर्प्शन। जब आप यहाँ पर देख रहे हो कि वाटर कैसे एब्जॉर्ब हो रहा है, यहाँ पर वाटर कैसे पहुँच रहा है via general body surface diffusion से, तो यहाँ पर इनको रूट के डेवलपमेंट करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। इसलिए हाइड्रोफाइट्स में जो आपके रूट होते हैं वो पुअरली डेवलप्ड होते हैं। अब यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। ये था आपका क्वेश्चन 2007 का आया हुआ, ये आपका क्वेश्चन है। कब आया था आपसे, 2007 का आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका डिफाइन म्यूचुअलिज्म। क्वेश्चन क्या है आपका, define, define mutualism, define mutualism. हमें म्यूचुअलिज्म बताना है कि म्यूचुअलिज्म आपका क्या होता है। देखिए जब दो स्पीसीज साथ साथ रहें, दो स्पीसीज साथ साथ रहें और दोनों का फायदा हो, और क्या हो आपका, दोनों का फायदा हो। जैसे मान लीजिए कोई एक प्लांट है, प्लांट आपका ये प्लांट का कोई फ्लावर है, फ्लावर है और उसको पॉलिनेशन करने वाला जो इंसेक्ट है, जो पॉलिनेटिंग इंसेक्ट है, पॉलिनेटिंग इंसेक्ट, पॉलिनेटिंग इंसेक्ट। अब आप समझिए कि इस फ्लावर को क्या फायदा है कि ये इंसेक्ट क्या कर रहा है, पॉलिनेशन क्या कर रहा है, पॉलिनेशन कर रहा है। और इंसेक्ट को क्या फायदा हो रहा है कि इनको यहां से मिल रहा है फूड एंड नेक्टर। क्या मिल रहा है आपका, फूड एंड नेक्टर। तो ऐसे यहाँ पर जो एसोसिएशन होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, म्यूचुअलिज्म बोलते हैं, जहाँ पर दोनों स्पीसीज को क्या होता है, बेनिफिट होता है। तो देखिए कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने आज यहाँ पर डिस्कस किए हैं, हम लोग नेक्स्ट सेशन में आएंगे तो इसके बाद की जो आपके जो भी रिमेनिंग क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे और ये चैप्टर आपका वहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो जो भी आपको यहाँ पर कराया गया है इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, एक बार देख लीजिएगा, और भी आप जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन खुद से भी देखते रहिए, क्योंकि हमारे पास टाइम की थोड़ा सा यहाँ पर अवेलेबिलिटी थोड़ा कम है। तब तक के लिए मैं चलता हूँ, फिर नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे आपके इस चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए हम लोग नेक्स्ट सेशन में आएंगे और इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे।